दोस्तों, फिल्मी दुनिया एक ऐसी दुनिया है जहां पर हजारों से लाखों लोग एक्टर बनने के लिए आते हैं, लेकिन कुछ यहां पर आकर सफल होते हैं और कुछ लोग यहां पर जिंदगी भर स्ट्रगल करते रहते हैं। उनको ना तो काम मिलता है ना वह आगे बढ़ पाते हैं, लेकिन कुछ सफल भी होते हैं और अपना नाम रोशन करते हैं। साल 1985 में ऐसे ही एक एक्टर बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में आया, जिसने आते ही अपने अभिनय का जलवा बिखेर दिया और दर्शकों के बीच अपने पहली ही फिल्म से मशहूर हो गया था। वह अपनी पहली ही फिल्म से दर्शकों के बीच लोकप्रिय तो हो गया, लेकिन अपने उस स्टारडम को बरकरार नहीं रख पाया और धीरे-धीरे फिल्मी दुनिया से गायब होता चला गया। इसके साथ दर्शक भी उस अभिनेता को लोग भूलते गए। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात कर रहे हैं अपनी पहली ही फिल्म से लोकप्रियता हासिल करने और टार्ज़न के नाम से मशहूर होने वाले अभिनेता hemant birje की, जिन्होंने उसके बाद कई फिल्मों में अभिनय किया, लेकिन अपनी पहली फिल्म के बाद उन्हें कामयाबी नहीं मिली और वह दर्शकों के बीच से अचानक गायब हो गए। उन्होंने कई फिल्मों में अभिनय किया और दर्शकों को रोमांचित किया। इसके अलावा वह कई स्टार अभिनेताओं के साथ अभिनय करते नजर आए, लेकिन उनका फिल्मी ग्राफ लगातार नीचे ही गिरता चला गया। आज के इस वीडियो में हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर और निजी जीवन से रूबरू कराएंगे, साथ ही कैसे उन्होंने एक सिक्योरिटी गार्ड से अभिनेता बनने का सफर तय किया, इसके बारे में भी बताएंगे। तो जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। hemant birje का जन्म 19 अगस्त साल 1965 को कर्नाटक के बेलगाम में एक मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार में हुआ था। उसके बाद उनका परिवार महाराष्ट्र में शिफ्ट हो गया था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई पुणे के सेंट्रल आर्मी स्कूल में पूरा किया और फिर उन्होंने आगे की पढ़ाई करने के लिए पुणे के F Y B com Vaidya college में दाखिला लिया। वहां से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। वैसे हम उनके स्कूल और कॉलेज की पुष्टि नहीं करते हैं। खैर, उसके बाद वो नौकरी की तलाश में मुंबई आ गए। मुंबई आने के बाद उन्होंने एक सिक्योरिटी गार्ड ऑफिसर की नौकरी करना शुरू किया, लेकिन शायद उन्हें यह पता नहीं था कि उनकी किस्मत बदलने वाली है। समय था साल उन्नीस सौ चौरासी के अंत का, जब फिल्मकार बब्बर सुभाष अपनी एक फिल्म के लिए एक ऐसे चेहरे की तलाश कर रहे थे जो दिखने में अच्छा और हट्टा-गट्टा नौजवान हो, लेकिन उनकी खोज तब समाप्त हो गई जब उन्होंने hemant birje को देखा। बब्बर सुभाष ने उन्हें अपनी फिल्म में अभिनय करने के लिए कहा और hemant birje को अपने कानों पर भरोसा नहीं हुआ। उन्होंने फिल्म में काम करने के लिए तुरंत हाँ कर दिया। भला ऐसी अपॉर्चुनिटी को कौन ठुकरा सकता था, इसलिए उन्होंने भी आए हुए मौके को हाथों हाथ धर लिया। उसके बाद करीब दो तीन महीने तक उनकी ट्रेनिंग हुई और जब वह एक अभिनेता के लायक हो गए तब फिल्म की शूटिंग शुरू हो गई। दोस्तों, यह फिल्म थी एडवेंचर ऑफ टार्ज़न।
जो साल 1985 में आई थी। इस फिल्म के निर्देशक बब्बर सुभाष थे और इस फिल्म को प्रोड्यूस भी उन्होंने ही किया था। इस फिल्म में hemant birje ने टार्जन की मुख्य भूमिका निभाई थी और उनके अपोजिट अभिनेत्री किमी काटकर दिखाई दी थी। इसके अलावा इस फिल्म में कई अन्य कलाकार भी शामिल थे, जैसे दलीप ताहिल, ओम शिवपुरी, सुधीर और अन्य सह कलाकारों ने भी इस फिल्म में अपना अहम योगदान दिया था। कुल मिलाकर इस फिल्म को दर्शकों से काफी अच्छी प्रतिक्रिया मिली और यह बॉक्स ऑफिस पर सफल भी रही। इसके गानों को भी काफी पसंद पसंद किया गया। इस फिल्म ने रातों रात hemant को स्टार बना दिया था और वह दर्शकों के बीच टार्जन के नाम से मशहूर हो गए। इस फिल्म के बाद उनके सामने फिल्मों की लाइन लग गई। यहाँ से उनकी गाड़ी अच्छे ट्रैक पर निकल पड़ी और इस तरह एक सिक्योरिटी गार्ड से अभिनेता बनने का उन्होंने अपना सफर तय किया। अपनी पहली फिल्म के बाद उन्होंने साल 1986 में रामसे ब्रदर्स की हॉरर फिल्म तहखाना में अभिनय किया। इस फिल्म को श्याम रामसे और तुलसी रामसे द्वारा निर्देशित किया गया था। फिल्म के मुख्य किरदार हीरो के रूप में hemant ही दिखाई दिए और उनके साथ आरती गुप्ता नजर आई। इसके अलावा इस फिल्म में कामरान रिजवी, त्रिलोक कपूर, नरेंद्र नाथ, पुनीत इस्सर और इम्तियाज खान जैसे मुख्य कलाकार भी शामिल थे। सभी कलाकारों ने इस फिल्म में शानदार अभिनय किया था। फिल्म दर्शकों को पसंद तो आई, लेकिन एक औसत फिल्म बनकर रह गई। उसके बाद वो साल 1988 में फिल्म वीराना में नजर आए। यह भी एक हॉरर फिल्म थी जिसे रामसे ब्रदर्स द्वारा ही निर्देशित किया गया था। इस फिल्म में मुख्य भूमिका के रूप में जैस्मिन धुन्ना, hemant birje और साहिला चड्ढा दिखाई दिए। इसके अलावा कुलभूषण खरबंदा ने भी इसमें अहम भूमिका निभाई थी। इतना ही नहीं, इस फिल्म में सहायक भूमिका में गुलशन ग्रोवर, सतीश शाह, विजेंद्र घटके, रामा विज, विजय अरोड़ा और लीला मिश्रा जैसे कलाकार शामिल थे। इस फिल्म को दर्शकों द्वारा अच्छी प्रतिक्रिया मिली और यह अपने बजट से कई गुना अधिक कमाई करने में सफल रही। अभी तक तो hemant का करियर अच्छा चल रहा था और उन्हें फिल्में भी मिल रही थी। तीन फिल्मों में काम करने के बाद वह अपनी चौथी फिल्म आग के अंगारे में दिखाई दिए, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म में भी hemant ही लीड रोल में नजर आए और उनके साथ अर्चना पूरन सिंह भी दिखाई दी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई और दर्शकों ने इसे नकार दिया। यहीं से hemant के फिल्मी करियर का ग्राफ भी नीचे गिरने लगा। साल 1988 में आई फिल्म कमांडो में वो दिखे, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती भी शामिल थे। इसके अलावा फिल्म में अभिनेत्री मंदाकिनी और किम भी दिखाई दी।
साथ ही इस फिल्म में कई अन्य कलाकारों ने भी शानदार अभिनय का प्रदर्शन किया। इस फिल्म को दर्शकों द्वारा काफी पसंद किया गया और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल हुई, लेकिन हेमंत को इससे अधिक सफलता हासिल नहीं हुई, क्योंकि फिल्म में मशहूर अभिनेता मिथुन के अभिनय के सामने उन्हें दर्शकों से अधिक प्यार नहीं मिला। इसके बाद वह कई अन्य फिल्मों में दिखाई दिए, जैसे लश्कर, कौन करे कुर्बानी, शेर हिंदुस्तान और चांडाल। यह सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। hemant birje ने एक इंटरव्यू में बताया था कि 1980 के दशक में जब उन्होंने पॉपुलैरिटी हासिल की थी तो बहुत से एक्टर्स उनसे इनसिक्योर हो गए थे। उनके हाथ से कई प्रोजेक्ट्स हाथ से निकल गए थे, क्योंकि गोविंदा और धर्मेंद्र जैसे एक्टर्स ने उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। सिर्फ मिथुन चक्रवर्ती ने उन्हें छोटे भाई की तरह समझा और उनके साथ 20 फिल्मों में काम किया। hemant birje ने बताया कि एडवेंचर्स ऑफ टार्जन के सुपरहिट होने के बाद उन्होंने 107 फिल्में साइन की थी, लेकिन इसके तुरंत बाद फिल्म मेकर्स ने उन्हें अपने शरीर को थोड़ा नॉर्मल करने के लिए कहा था, क्योंकि कुछ एक्टर्स ने उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया था। फिल्म निर्माता अबू मलिक ने उन्हें इक्कीस हजार रुपए की साइनिंग अमाउंट दी थी और फिल्म जोरदार कर रहे थे, लेकिन कुछ दिनों बाद उन्हें फिल्म से हटा दिया गया, क्योंकि एक एक्टर ने उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। गोविंदा के साथ काम करने के बारे में hemant birje ने बताया था, हमने कौन करे कुर्बानी नाम की एक फिल्म की थी, जिसे अर्जुन हिंगोरानी ने डायरेक्ट किया था। जब मैं पहले दिन सेट पर पहुंचा तो धर्मेंद्र जी ने मेरी तरफ देखा और अर्जुन को बुलाया। उन्होंने उनसे कहा, ये कैसा हीरो ले आया, इसकी हाइट भी है, बॉडी भी है, ये दिखता भी अच्छा है, मैं इसके साथ डायलॉग नहीं बोलूंगा। अर्जुन ने धर्मेंद्र को यह कहकर मना लिया कि उन्हें भी फिल्ममेकर ने एक रेलवे स्टेशन से उठाया था और हीरो बना दिया था। मगर फिर गोविंदा ने नखरे दिखाने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा, वह मुझे धक्का नहीं देंगे। कई बार शूटिंग रोक दी गई थी। hemant birje सलमान खान की फिल्म गर्व में भी नजर आए। हालांकि उनकी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई, लेकिन इन सभी फिल्मों में हेमंत बतौर मुख्य अभिनेता नहीं दिखाई दिए, इसलिए वह दर्शकों को अधिक प्रभावित करने में सफल नहीं हो पाए। जब उन्हें बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में कामयाबी नहीं मिल रही थी तो वह साउथ की फिल्मों में अपनी किस्मत आजमाने लगे। उन्होंने साल 2010 में आई तेलुगु भाषा की फिल्म सिम्हा में अभिनय किया।
उसमें वह सहायक भूमिका में नजर आए, लेकिन उन्हें साउथ की फिल्मों से भी अधिक कामयाबी नहीं। कहा जाता है कि फिल्मों में काम ना मिलने के चलते वह काफी परेशान रहने लगे और उनकी माली हालत भी खराब होने लगी थी। वह अचानक ही फिल्मी दुनिया से गायब हो गए थे, लेकिन 6 जनवरी साल 2023 में आई एक मराठी फिल्म सूर्या में वो एक बार फिर दिखाई दिए, जिसमें वह एक सहायक भूमिका में नजर आए। फिलहाल वह अभिनय की दुनिया में एक्टिव हैं। उनके जी जिंदगी की बात करें तो वह शादीशुदा है और उनकी पत्नी का नाम रेशमा बिरजे है। वो एक हाउसवाइफ है। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और दूसरी बेटी। बेटे का नाम बॉबी बिरजे है, जबकि बेटी का नाम सोनिया बिरजे है। बॉबी रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के लिए काम करते हैं। वहीं पर सोनिया एक मॉडल और एक्ट्रेस हैं। उन्हें फिल्म मेरे ब्रदर की दुल्हन, आशिकी तीन और कसक के लिए जाना जाता है। हालांकि अभी तक वो फिल्मी दुनिया में अधिक लोकप्रिय नहीं हुए हैं। hemant birje के पिता का नाम आनंद बिरजे है। हालांकि उन्होंने कभी अपनी मां के, के बारे में जिक्र नहीं किया, इसलिए उनकी माता के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इसके अलावा उनके भाई-बहनों के बारे में भी अधिक जानकारी नहीं है। दोस्तों, फिल्मी दुनिया में काम करने वाले बहुत कम ही ऐसे लोग होते हैं जो किसी विवाद से बचे हैं। साल 2012 में उनकी पत्नी द्वारा उन पर डोमेस्टिक वायलेंस का आरोप लगाया गया था। उन्होंने लोकल पुलिस में उनके खिलाफ कंप्लेन दर्ज करवाया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि शराब के नशे में हेमंत ने उन्हें और उनकी बेटी को फिजिकली एब्यूज किया है। इस मामले के बाद वह चर्चा में आ गए थे। इतना ही नहीं, साल 2015 में उनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज किया गया था, जिसमें बताया गया था कि वह इलीगल तरीके से मुंबई के एक रेंटेड अपार्टमेंट में रह रहे हैं और काफी समय से उसका किराया तक नहीं दिया है, इसलिए अपार्टमेंट के मालिक ने उनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराया था। जब मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट ने पुलिस को ओनर के रूम को खाली करने का आदेश दे दिया था। दोस्तों, उन्होंने फ-, कई फिल्मों में शानदार अभिनय प्रदर्शन किया है, लेकिन उन्हें अधिक कामयाबी नहीं मिली। हालांकि अपनी पहली फिल्म से वह दर्शकों के बीच लोकप्रिय हुए थे, लेकिन उस लोकप्रियता को वो अधिक समय तक बरकरार नहीं रख पाए और समय के साथ वो फिल्मी दुनिया से गायब हो गए। इससे एक बात समझ में आती है कि लोकप्रिय होने से कहीं ज्यादा मुश्किल उस लोकप्रियता को बरकरार रखना होता है। आज वो उनसठ वर्ष के हो चुके हैं और अपनी खोई हुई लोकप्रियता के तलाश में हैं, इसलिए वो दोबारा से अभिनय की दुनिया में आ गए हैं। उम्मीद करते हैं कि वो दोबारा से दर्शकों का दिल जीतने में कामयाब होंगे। फिलहाल वो मुंबई में अपने ही परिवार के साथ में रहते हैं। बाकी आशा करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। तो दोस्तों, यह थी एक्टर hemant birje के बारे में। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें।
और हमारे चैनल Star Manohar Rathor को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दे। तब तक के लिए जय हिंद।